Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। आज इस वीडियो में 15 जनवरी के एग्जाम एनालिसिस देखने वाले हैं कि आप लोग एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। आप लोग को बता दूं, जितने क्वेश्चन मेरे पास मिले हैं उतने क्वेश्चन का डिस्कस करने वाले, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे आप लोग के एमपी करंट अफेयर का हो, जितने क्वेश्चन मेरे पास बच्चों के द्वारा भेजे गए हैं आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग को बता दूं, आप लोग चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जितने भी चैनल पे आप लोग जुड़े हैं, सॉरी सोशल मीडिया पर जुड़े हैं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। आप लोग इस बात को जरूर ध्यान रखना है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग को एक बात और बता दूं, यदि आप लोग MP constable में अच्छा नंबर लाना चाहते हैं तो आप लोग ये MP constable की बेस्ट टेस्ट सीरीज आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग को बस करना क्या है, परीक्षा ऐप पे जाना है, आप लोग YES Academy S fifty code को आप लोग यूज करना है, आप लोग को 50% का डिस्काउंट भी मिल सकता है। यदि आप लोग को अच्छे नंबर लाना है तो आप लोग दूल्हे राजा टेस्ट सीरीज को जरूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि यह बेस्ट इंडिया के बेस्ट फैकल्टी के द्वारा तैयार की गई है। आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कीजिए यदि आप लोग को अच्छे नंबर लाना है, वर्दी लेना है तो mp police की, ठीक है। सभी लोग आप लोग इस कोड के द्वारा यानी एस फिफ्टी के द्वारा यदि आप लोग इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करते हैं तो आप लोग को 50% ऑफ मिल जाएगा। आप लोग फटाफट जाइए परीक्षा ऐप पर और आप लोग इस टेस्ट सीरीज को जरूर जरूर ज्वाइन करिए। जिनका पेपर आने वाला है, यदि आप लोग अच्छा नंबर लाना चाहते हैं तो आप लोग जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में पूछा गया था। ये पूछा गया था उदासीन जल का पीएच मान कितना होता है। पीएच मान एक क्वेश्चन में एक एग्जाम में और पूछा था, किसी शिफ्ट में पूछा गया था, किसी का पीएच मान जरूर पूछा गया था। आप लोग ध्यान रखना है। यदि आप लोग day by day exam analysis देते हैं तो आप लोग को पता होना चाहिए कि किस शिफ्ट में कौन सा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सबसे पहले बता दूं आप लोगों को, उदासीन जल का पीएच मान कितना होता है, ये होता है सेवन, जो आप लोग एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। आप लोग को याद रखना है क्या होता है, उदासीन जल का पीएच मान जो होता है सात होता है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों से पहले ही बोल चुका हूं कि मध्य प्रदेश के जितने भी मुख्यमंत्री हैं और जितने राज्यपाल हैं आप लोग जरूर देख लीजिए, क्या पता कौन से मुख्यमंत्री कौन से राज्यपाल पूछ लिया जाता है एग्जाम में, ठीक है। vyapam का रूल है कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री से संबंधित आप लोग एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर डाल, डाले जाते हैं, आप लोग देख लीजिए। इसका राइट आंसर होगा रविशंकर। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? रविशंकर। चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछते हैं। जैसे आज इस शिफ्ट में पूछा गया है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है, तो आने वाले शिफ्ट में यानी आने वाले दिनों में ये जरूर पूछा जाएगा कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन है। आप लोग से क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन है, कमेंट बॉक्स में सभी लोग को बताना है। देखते हैं आप लोग की तैयारी कैसी है। क्या है, मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन है, सभी लोग को कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। मध्य प्रदेश में मध्य यहाँ पे मैं होगा, आप लोग सुधार लीजिएगा, कौन से जिले में रामलीला के मेले का आयोजन किया जाता है? मध्य प्रदेश के कौन से आपके ही होगा, सही है। मध्य प्रदेश कौन से जिले में रामलीला मेले का आयोजन किया जाता है? आप लोग को बता दूं, हर शिफ्ट में आप लोग के मेले से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है।
मध्य प्रदेश में कौन से जिले में रामलीला मेले का आयोजन किया जाता है? ग्वालियर में किया जाता है। कहाँ पे? ग्वालियर में किया जाता है, आप लोग को याद रखना है। चलिए आप लोग से क्वेश्चन और पूछते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे इतना सर क्वेश्चन क्यों पूछते हैं, आप लोग की जानकारी के लिए पूछते हैं कि आप लोग तैयारी कैसी है। चलिए बताइए, तेजा जी का मेला, किसका? तेजा जी का मेला कहाँ पे आयोजित किया जाता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए किसका? तेजा जी का। जैसे रामलीला का मेला ग्वालियर में लगता है, तेजा जी का मेला कहाँ पे लगता है? कमेंट बॉक्स में बताइए। दो क्वेश्चन आप लोग के हुए। सभी लोग जितना अच्छे नंबर लाना चाहते हैं आप लोग इन क्वेश्चन का जवाब जरूर दीजिए। आने वाले शिफ्ट में जरूर पूछ लिया जाएगा। यदि आप लोग से नहीं बनता तो आप लोग गूगल कीजिए, हमेशा के लिए याद रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक क्वेश्चन तो आप लोग के पीएससी एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। राइट आंसर होगा आचार्य जेबी कृपलानी के द्वारा ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की गई थी भारत के विभाजन के समय। नेक्स्ट सवाल है, मध्य प्रदेश के तुलसी खोज संस्थान कहाँ पे स्थित है? ये है चित्रकूट में। एक क्वेश्चन और इससे बनता है तुलसी से, ये जिसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे तुलसी खोज संस्थान पूछा है, ये चित्रकूट में है, लेकिन यहीं पे तुलसी संग्रहालय पूछ लिया जाए। चलिए बताइए कि तुलसी संग्रहालय आप लोग से पूछ लिया जाए तो बताइए कहाँ पे तुलसी संग्रहालय कहाँ पे स्थित है मध्य प्रदेश में। चलिए एक क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण है, आने वाले सीट में देख लेना, एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। फिर आप लोग बोलोगे कि सर ये आप सही बताए थे, सर ये क्वेश्चन आ गया। ठीक है, सभी लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। तो तुलसी खोज संस्थान जो है चित्रकूट में है, तुलसी संग्रहालय कहां पर स्थित है? रामवन तुलसी संग्रहालय उसको पूरा नाम है, लेकिन बहुत बार एग्जाम में तुलसी संग्रहालय भी दे दिया जाता है। आप लोग बताइए तुलसी संग्रहालय कहां पर स्थित है, कमेंट बॉक्स में सभी लोग लिखिए, सभी लोग लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस से प्रभावित होता है? एक कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2। ठीक है, आप लोग को याद रखना है, ये क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में पूछे गए थे। नेक्स्ट सवाल है, मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा मैगजीन अयस्क पाया जाता है? ये पाया जाता है बालाघाट में। मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा मैगजीन अयस्क पाया जाता है? ये पाया जाता है बालाघाट में। एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो आने वाले शिफ्ट में ये भी पूछ सकता है मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा कोयला पाया जाता है, किस सबसे मध्य प्रदेश के किस जिले में हीरा पाया जाता है। ये क्वेश्चन आप लोग जरूर तैयार कर लीजिए। आप लोग एग्जाम एनालिसिस देते हैं तो इतना जरूर माइंड में रखिए कि कैसे, जैसे आज क्वेश्चन मैगजीन से पूछ लिया, आने वाले जिले तांबा से पूछ लिया जाएगा, हीरा से पूछ लिया जाएगा, कोयला से पूछ लिया जाएगा। आप लोग देखते हैं तो इतना तो कम से कम माइंड में आप लोग रखिएगा। ठीक है, तो चलिए बताइए हीरा किस जिले में सबसे ज्यादा पाया जाता है मध्य प्रदेश में? जितना भी पाया जाता होगा, लेकिन बताइए किस जिले में पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी के समय कौन सा शहर मध्य प्रदेश की राजधानी था? ये था नागपुर। ये तो क्वेश्चन सभी लोगों से बन गया होगा I hope. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैजा का संक्रमण किसके द्वारा होता है? ये होता है जीवाणु के द्वारा। किसके द्वारा? जीवाणु यानी बैक्टीरिया के द्वारा होता है, आप लोग को याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहां पर स्थित है? ये भोपाल में। ये भी क्वेश्चन सभी लोगों से बन गया होगा I hope, क्योंकि संस्थान से संबंधित जितने भी संस्थान है मध्य प्रदेश में, इसकी ऑलरेडी वीडियो चैनल पे अपलोड हो चुकी है, दो दिन पहले ही अपलोड हुई है, तो आप लोग नहीं देखें तो आप लोग जाके देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में कितने संस्थान हैं। आने वाले दिनों में और कुछ संस्थान पूछ लिया जाएगा। ठीक है, आप लोग ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी? यह है कृषि और सिंचाई से।
आप लोग जितने भी पंचवर्षीय योजना है जरूर पूछ लीजिए कि कौन से पंचवर्षीय योजना में किसको प्राथमिकता दी गई थी। जैसे आज प्रथम पंचवर्षीय योजना पूछा है, आने वाले दिनों में द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ के बारे में पूछ लिया गया कि पूछ लिया जाए कि किसको प्राथमिकता दिया गया था। आप लोग प्रथम पंचवर्षीय योजना जैसे है तो कृषि को सिंचाई को प्राथमिकता दी गई थी। चलिए बताइए द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, इसमें द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किसको प्राथमिकता दी गई थी, कमेंट बॉक्स में बताइए, सभी लोगों को बताना है। चलिए अगला सवाल है, पारा आसानी से प्राप्त किया जाता है। पारा आसानी से सिनेबार से प्राप्त किया जाता है। किससे? सिनेबार से प्राप्त किया जाता है। आप लोग को याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट सवाल है, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? ये दूधराज है। I hope सभी लोग को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने तानसेन सम्मान की स्थापना की है? ये मध्य प्रदेश सरकार। आप लोग को बता दूं, एग्जाम एनालिसिस आप लोग ध्यान डे बाय डे देखते हैं, आप लोग को पता नहीं तानसेन सम्मान ये तीसरा दिन है, तीसरा दिन है कि मध्य MP police एग्जाम में आप लोग एग्जाम में तान से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, आप लोग यहाँ तीसरा दिन है कि तान से संबंधित एक क्वेश्चन हर शिफ्ट में नहीं देखने को मिला, लेकिन तीसरा दिन है कि तान से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, ये मध्य प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट है, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? ये है सेल्यूलोज। कौन सा है? सेल्यूलोज। आप लोग को याद रखना है। और आप लोग को बता दूं, मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन आप लोग को बता दूं, मैथ्स और रीजनिंग में आप लोग के ट्रेन से सवाल पूछे जा रहे हैं, एसआई और सीआई से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सी एस आई ट्रेन से आप लोग के दो क्वेश्चन देखने को मिले, एसआई और सीआई मिला, मिला के दोनों को मिला के दो से तीन क्वेश्चन इसको भी देखने को मिल रहे हैं। वही साथ साथ आप लोग को रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग में आप लोग के ब्लड रिलेशन जिसको आप लोग रक्त संबंध बोलते हैं उसमें दो क्वेश्चन, वहीं आप लोग के तर्क और निष्कर्ष से हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं चार से पांच क्वेश्चन तर्क और निष्कर्ष से आप लोग भी देख लीजिएगा। तर्क और निष्कर्ष से यानी स्टेटमेंट एजम्पशन से तीन या चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। वही बात करें आप लोग की श्रृंखला जिसको बोलते हैं आप लोग सीरीज से, सीरीज से आप लोगों की तीन से चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, यदि आप लोग एडवांस मैथ बनती है तो अच्छी बात है, उससे भी क्वेश्चन पूछे पूछे जा रहे हैं। एडवांस मैथ बनता है तो आप लोग हाथ लगाइए नहीं, जब आप लोग को टाइम बचे तभी उसको आप लोग उस मैथ पर जाइए। सबसे पहले आप लोग जो क्वेश्चन बने उसको आप लोग अटेम्प्ट कीजिए, चाहे जीके का हो, चाहे रीजनिंग का हो, चाहे मैथ्स का हो, चाहे साइंस का हो, जो क्वेश्चन आप लोग फटाफट बने उसको पहले कर लीजिए, फिर आप लोग सेकेंड बार में आप लोग टफ क्वेश्चन पे और डिस्कस कीजिए। ठीक है, यही मेरी राय है। आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी, आप लोग से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप लोग जिनका भी पेपर आने वाले दिनों में है, आप लोग इंस्टाग्राम पर आ जाइए, इंस्टाग्राम की लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगी, आप लोग जाके फॉलो करके आप लोग क्वेश्चन जो भी क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में पूछे जाते हैं उसको आप लोग बता सकते हैं, जिसमें एग्जाम एनालिसिस करने में मदद मिले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।